पेरेंट्स एज को एजुकेटर्स की आज की कहानी में आप सभी माता पिताओं का स्वागत है। आज की कहानी का नाम है संजू का तौलिया। इस कहानी के द्वारा आपका बच्चा अपने सहयोगियों की पहचान करना एवं उनके साथ संबंधों को मधुरता की तरफ़ ले जाना सीखेगा। आज की कहानी आप अपने बच्चों के साथ ही देखें। संजू ने दीवार पर टंगी घड़ी के तरफ़ देखा। साढ़े सात बज चुके थे। वह नहाने के लिए भागा। जब नहाना हो गया तो उसका ध्यान गया कि तौलिया तो वह लाया ही नहीं। उसने पुकारा, मम्मी, तौलिया! दरवाज़ा जरा सा खोलकर उसने हाथ बढ़ाया। किसी ने उसके हाथ में तौलिया पकड़ा दिया। वह बाहर निकला और देखा, मम्मी तो रसोई में है, फिर तौलिया किसने पकड़ाया? आज उसे तौलिया ले जाना याद था, पर वह जानबूझकर नहीं ले गया। उसने बाथरूम से आज फिर पुकारा, मम्मी, तौलिया। पर उसने इस बार हाथ की घड़ी से पहचान लिया, अरे, यह तो दीदी है। उसने दीदी से दो दिन से कट्टी कर रखी थी। वह बाहर निकला और सीधे दीदी के पास गया और बोला, दीदी, थैंक यू. गतिविधि के बाद आप अपने बच्चे के साथ निम्नलिखित प्रश्नों पर चर्चा कर सकते हैं। क्या आपकी भी कभी किसी से कट्टी हुई है? क्या कभी नाराज़गी के कारण किसी से आपकी बोलचाल बंद हुई है? यह किस बात पर हुआ था? फिर आपकी बोलचाल कैसे शुरू हुई? किसी से नाराज़ होकर रहने पर आपको कैसा लगता है और क्यों? किसी की नाराज़गी दूर करने के लिए आप क्या करते हैं? यह कहानी देखने के लिए धन्यवाद। यदि संभव हो तो अपने बच्चे के कहानी को देखते हुए तस्वीरें एवं वीडियो हमारे साथ शेयर करें। अगर आपको कोई संदेह या सुझाव है तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। यह हमारा व्हाट्सएप नंबर है।